नमश्कार दोस्तों मैं हूँ शिवकांद गौतम स्वागत करता हूँ आप सभी का जीवन कोश में प्रेगनेंसी में महिलाओं को न सिर्फ अपने बलकी अपने सुशु के लिए भी संतुलित अहार लेना चाहिए फुल अच्छे सखाना चाहिए इससे मा के साथ साथ जो बच्चा आपके अंदर है प्रेगनेंसी में वो भी स्वस्त रहेगा प्रेगनेंसी में महिलाओं को कई तरीकी के फल खाने के लिए कहा जाता है जिन में से एक अंगूर भी है प्रेगनेंट महिलाओं को अपनी डाइट में अंगूर को शामिल करने से पहले ये जान लेना चाहिए कि इससे उन्हें और उनके गर्भ में जो शिशू है उसको क्या फाइदे और क्या नुकसान होगे इसलिए ये वीडियो हम आपके लिए लेकर आएए जो रिसर्च पर अधारित है प्रेगनेंसी में अंगूर खाने के फाइदे और प्रेगनेंसी में अंगूर खाने के नुकसान क्या क्या है सबसे पहले anti-inflammatory प्रभाव जी हाँ अंगूर को anti-inflammatory प्रभाव के लिए जाना जाता है एक research के मताबिक अंगूर में polyphenols compound होते हैं जो योगिक anti-inflammatory प्रभाव पर दर्शित करके शरीर को inflammation समंदी समस्याओं से बचाते हैं inflammation के कारण गठिया heart जो रोग होते हिर्दे के रोग और diabetes का खत्रा बढ़ता है ऐसे में अंगूर पूरी तरीके से काम करके इन समस्याओं को दूर रखने में सहायक होता है Pregnancy में महिलाओं को सबसे बड़ी दिक्कत कब्स की होती है ऐसे में इससे रहत बाने के लिए अंगूर का सेवन एक अच्छा उपाय हो सकता है एक वग्यानिक अध्यन की माने तो अंगूर में फाइबर की मातरा बहुत होती है ये पाचन क्रिया को बेहतर करके मल त्याग ने कि या निकि आपका जो अच्छे से आये इसकी क्रिया को असान बना देता है इसी वज़े से अंगूर को प्रेगनेंसी में कबस को दूर करने के लिए सही माना गया, खाना चाहिए नमबर दीन, मास पेशियों के लिए, मास पेशियों की समस्या में अंगूर बहुत फाहिदे मन देए, इसका सेवन बहुत लाबकारी होता है इससे जुड़े एक विग्यानिक रिसर्च के अनुसार अंगूर में कार्वो हाइटरेड होता है ये मास्पेशियों के लिए होने वाली जो थकान होती है उसको कम करता है साथ ही उनको मजबूत भी बनाता है वैसे तो ये शोध खिलाडियों और एथलीट्स पर किया गया है लेकिन माना जा सकता है कि प्रेग्नेंसी में भी अंगूर बहुत ज़्यादा लावकारी हो सकता है एक दूसरे अध्यन की माने तो अंगूर में रेस्वेरा ट्रॉल जो होता है एक रिसर्च के मताबिक अंगूर में फैनोलिक्स योगिक और फाइबर होते हैं जो लिपिड और कैलिस्ट्रोल को नियंतरण में रखते हैं Research में ये भी बताया गया है कि सफेद अंगूर के मुकावले लाल अंगूर जो है वो कलेस्टरोल पर जादा प्रभावकरी तरीके से काम करता है ऐसे में अंगूर के फाइदे ही जो फाइदे है उनकी वज़े से आप केलेस्ट्रोल को संतुलित रख सकती है और अपनी डाइट में शामिल भी कर सकती है अक्सर गर्भाव अस्ता के समय पे महिलाओं में हीमोगलोबिन की कमी आ जाती खून की कमी आ जाती इस समस्य से शुटकारा पाने के लिए अंगूर का सेवन करना फाइदे मन दोता है एक research कहती है, विज्ञानिक research कहती है कि अंगूर का अर्क हीमोगलोबिन के स्तर को बढ़ाने में काम करता है ये research athletes पर भी की गई है, इस लिहाथ से माना जा सकता है कि अंगूर खाने से pregnancy के दोरान भी हीमोगलोबिन का स्तर बढ़ जाता है नमबर 6, morning sickness प्रेंग्नेंसी में अंगूर खाने से सबसे बड़ा फाइदा morning sickness को दूर करना भी है दरसल गरव वास्ता जब होती है तो उल्टी आती है, मतली आती है समस्या क्या होती है कि morning में आपको sickness फील होता है इस समस्या का छुटकारा पाने के लिए अंगूर का जूस बहुत फाइदे मन्द है बताया जाता है कि ये पेट में होने वाली जो ऐसा हज़ता होती है उसको दूर करके morning sickness को कम करता है नमबर 7, हिर्दय रोग से बचाओ हिर्दय रोग से बचाओ करने के लिए भी अंगूर की एहम भूमिका होती है एक अध्यान में पता चला है कि अंगूर में phenolic yogic जैसे की flavonoid, phenolic acid और resveratrol जो है ये होता है ये सभी मिलकर हिर्दय रोग के जोखिम को दूर कर सकते हैं इसके लावा अंगूर के 7 से high blood pressure और लुकसान दायक cholesterol जो हता है उसका स्तर धीरे धीरे कम आ जाता है इन दोनों के बढ़ने से हिर्दय रोग का खतरा होता है ऐसे में अंगूर हिर्दय स्वास्था है यानि दिल के लिए बहतरीन विकल्प है खाने के लिए दिल के स्वास्था के लिए नमर आथ, भून की आँखों के लिए अंगूर को बहुत फाइदे मन माना जाता है एक वग्यानिक अध्यन की माने तो अंगूर में मौझूद फाइटो केमिकल्स कई नित्र दोशों से छुटकारा दिलाने में काम करते हैं इसमें आँख का लाल होना, अन्य आँखों से सम्मंदी छोटे छोटे विकार जो होते हैं उस तरीकी की चीज़ें जो है दूर करता है, इस अधार पर अंगूर को भून, यानि कि आपके पेट में पल रहे बच्चे की आँखों के लिए अच्छा माना जाता है प्रेगनेंसी में अंगूर खाने का नुकसान भी है, प्रेगनेंसी में जिस प्रकार अंगूर खाने के फायदें उस तरीके से कुछ नुकसान भी है तो चलिए बताते हैं आपको नुकसान कौन से है नमबर एक अंगूर में पाए जाने वाले फिनोलिक योगिक टॉक्सिसिटी यानि विशेले प्रभावी दिखा सकते हैं ऐसे में अंगूर का अधिक सेवन करने से दुश प्रभाव हो सकते हैं नमबर दो अंगूर में फाइबर होता है ऐसे में अंगूर का अधिक सेवन करने के कारण फाइबर जादा होने से गैस, मरोडे, दस्ट जासे समझ से भी आ सकती है जो आपके पेट में पल रहे बच्चे के लिए ठीक नहीं है नमबर तीन, प्रेग्नेंसी के समय कच्चे अंगूर के सेवन से बिलकुल बचे, इससे मूँ का स्वाद खराब होगा और दिक्कत भी होगी और दस्ट भी लग सकते हैं दस्ट लगने से क्या होता है कि कई बार जब आप जादा उल्टी करेंगे तो उसकी वज़े से आपके बच्चे की पोजिशन भी चेंज हो सकती है हम उमीद कर सकते हैं कि इस फल के बारे में जो भी आपकी बाते थी शुबा शंकाएं जो थी वो दूर हो गई होंगी तो फिर चैन से चुनिंदा फलों में से एक फल ये भी अपने प्लेट में रखिए गर्वती महिलाएं गर्वस्त शुशू के लिए ये इतने सारे फाइदे लेकर आता तो इसको जरूर खाएं प्रेगनेंट महिलाएं अंगूर का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाव जरूर ले ले ठीक है तो ये थे अंगूर के फाइदे और नुकसान प्रेगनेंसी के दोरान